नमस्कार, राधे राधे दोस्तों। तो पिछली क्लास में हम लोगों ने पहला चैप्टर समाप्त किया था, संवैधानिक विकास की प्रक्रिया, थ्योरी पढ़ी थी, उसके बाद उससे संबंधित क्वेश्चन भी किए थे हम लोगों ने। तो दोस्तों आज हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं डिस्कस करूं कि सब्जेक्ट का नाम क्या है, तो मैंने पिछली क्लास में भी बताया था, एक बार फिर बता देता हूं। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं संविधान सभा का गठन। आज की क्लास जो रहेगी हमारी, वो हम लोग बात करेंगे कि संविधान सभा का जो गठन है वो गठन कैसे हुआ था और इस संविधान सभा के गठन की जो मांग थी वो मांग किस प्रकार से की गई थी। तो आज हम लोग जहाँ तक बात करेंगे संविधान सभा संबंधित जो तथ्य होंगे उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो संविधान सभा थी, इस संविधान सभा के गठन संबंधी जो मांग की गई थी, ये मांग दो प्रकार से थी। अगर हम सबसे पहले बात करें कि संविधान सभा के लिए जो मांग थी, अगर उस मांग की बात कर ली जाए तो सबसे पहले तो हम लोग देखें कि भारतीयों के द्वारा जो मांग की गई थी, एक तो कि भारतीय व्यक्तियों के द्वारा संविधान सभा की मांग जो वो किस प्रकार से की गई थी, और दूसरी बात हम लोग करें कि अंग्रेज़ों के द्वारा अंग्रेज़ों के द्वारा इस संविधान सभा के गठन संबंधी क्या-क्या प्रावधान किए गए थे। हम इन दो बातों को करेंगे और फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कि संविधान सभा का गठन कैसे, किस बेस पर हुआ। दोस्तों, अगर सबसे पहले मैं बात करूं कि संविधान सभा और संविधान के निर्माण के लिए मांग जो है उसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, तो प्यारे छात्रों हम यहाँ बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ें तो आपने एक पढ़ा हुआ स्वराज विधेयक। बात करेंगे हम लोग स्वराज विधेयक के बारे में। देखो, स्वराज विधेयक जो है ये अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में लाया गया था और ये लाए गए थे, अगर बात करें हम लोग इसे, तो ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। और बाल गंगाधर तिलक के द्वारा जो स्वराज विधेयक था, इस स्वराज विधेयक में सबसे पहले संविधान सभा के मांग की गई थी, या इसमें कहा गया था कि संविधान के निर्माण के लिए एक संविधान सभा का गठन होना चाहिए। लेकिन ध्यान रखना है, इस स्वराज विधेयक में जो संविधान सभा के लिए मांग की गई थी दोस्तों, वो संविधान सभा की मांग अभी हम लोग देखें कि ये औपचारिक रूप से नहीं थी, बल्कि ये अभी अनौपचारिक मांग थी।
इनफॉर्मल रूप से ये मांग की गई थी, यानी ये अनौपचारिक रूप से मांग की गई थी इस स्वराज विधेयक के अंतर्गत। सबसे पहला कदम ही हम लोग बात करें तो यहाँ स्वराज विधेयक के माध्यम से। नेक्स्ट अगर हम बात करें, दूसरा स्टेप देखते हैं तो इसी कड़ी में 1922 1922 ईस्वी के अंदर आपके महात्मा गांधी जी के द्वारा, महात्मा गांधी जी के द्वारा, महात्मा गांधी जी के द्वारा भी संविधान के संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा की मांग की गई। अगर हम लोग देखें कि महात्मा गांधी ने सबसे पहले संविधान सभा या संविधान के निर्माण के लिए कब मांग की गई, तो आप कहेंगे 1922 में महात्मा गांधी के द्वारा भी इस प्रकार का वक्तव्य दिया गया था। 1922 के बाद देखें तो 1922 के बाद अगर हम लोग देखेंगे तो आपने देखा होगा नेहरू रिपोर्ट। इस नेहरू रिपोर्ट के अंतर्गत भी संविधान के निर्माण की मांग की जा रही है, लेकिन अभी ये सारी मांगें जो हैं ये मांगें अनौपचारिक रूप से की गई थी। अगर इसी बात से आगे देखें तो सर्वप्रथम 1934 में, हाँ दोस्तों, सर्वप्रथम 1934 ईस्वी में, 1934 में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था, शॉर्ट में कहते हैं, आपने पढ़ा होगा, M N Roy. M N Roy जो थे, इनका नाम है पूरा मानवेंद्र नाथ रॉय। इस मानवेंद्र नाथ रॉय या एम एन रॉय के द्वारा, ध्यान रखेंगे दोस्तों, सर्वप्रथम अगर पूछ लेता है और सवाल पूछता है, पूछ क्या लेता है, पूछा हुआ सवाल है कि औपचारिक रूप से या बात करें तो व्यक्तिगत रूप से सर्वप्रथम संविधान सभा के, संविधान सभा की जो मांग की गई थी, ये संविधान सभा के गठन की मांग किसके द्वारा की गई, तो आप कहेंगे 1934 ईस्वी में एम एन रॉय के द्वारा सर्वप्रथम संविधान सभा की मांग की गई थी। औपचारिक रूप से एम एन रॉय के द्वारा, अनौपचारिक रूप से हम लोगों ने डिस्कस किया था कि स्वराज विधेयक से इसकी स्टार्टिंग होती है। यही हम लोग देखें 1935 1935 ईस्वी में सर्वप्रथम कांग्रेस के द्वारा, कांग्रेस के द्वारा संविधान सभा की मांग की गई। यह सवाल भी अपने लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां सवाल बन जाता है कि कांग्रेस ने अपने मंच से पहली बार संविधान सभा जो थी उसको मांगने के या उसका प्रस्ताव कब से शुरू किया गया, तो संविधान कांग्रेस के अंदर संविधान सभा की मांग 1935 ईस्वी से की जा रही है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखें कि 1935 के बाद नेक्स्ट इसमें क्या कदम उठाया गया, तो दोस्तों 1935 के बाद की कहानी देखें तो 1938 ईस्वी में, 1938, 1938 ईस्वी में सर्वप्रथम जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, सर्वप्रथम जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा कहा गया कि जो संविधान सभा है, इस संविधान सभा का गठन वयस्क मताधिकार के आधार पर। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पे है कि इन्होंने वयस्क मताधिकार की बात की, कि इन्होंने कहा कि संविधान सभा का जो गठन है वो वयस्क मताधिकार के आधार पर किया जाना चाहिए। सवाल बनता है कि वयस्क मताधिकार की बात सबसे पहले किसने की, तो वयस्क मताधिकार की बात करने वाले व्यक्ति थे, उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू। 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया कि संविधान सभा का गठन होना चाहिए और ये गठन वयस्क मताधिकार के आधार पर, किसके आधार पर होना चाहिए, तो आप कहेंगे कि ये संविधान सभा जो है इसका गठन होना चाहिए और ये गठन होना चाहिए वयस्क मताधिकार के आधार पर। तो यहां नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं कि इसके बाद, तो दोस्तों ध्यान रखना है कि 8 अगस्त 1940 को, 8 अगस्त 1940 को उस समय के वायसराय थे लॉर्ड लिनलिथगो, लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा एक प्रस्ताव लाया गया था और उस इस प्रस्ताव का नाम ही था अगस्त प्रस्ताव। पूछा जाता है कि अगस्त प्रस्ताव कब लाया गया था? 8 अगस्त 1940 ईस्वी को। अगस्त प्रस्ताव किसके द्वारा लाया गया था? तो दोस्तों आप आंसर कहेंगे लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। वो उस समय भारत के वायसराय थे। इस अगस्त प्रस्ताव की बात करें तो अगस्त प्रस्ताव में आपको याद रखना है कि सर्वप्रथम, सर्वप्रथम अंग्रेजों के द्वारा, सर्वप्रथम अंग्रेजों के द्वारा इसमें संविधान सभा के गठन को माना गया। इसमें कहा था कि संविधान सभा का गठन होना चाहिए और इस संविधान सभा में यह भी कहा गया था कि इसमें भारतीयों का भारतीयों का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। ये दो बातें अपने लिए इंपॉर्टेंट थी अगस्त प्रस्ताव में कि सबसे पहले अंग्रेजों ने ये माना कि भारत के लिए एक संविधान सभा का गठन हो जो भारत के लिए संविधान का निर्माण करे और उसमें भारतीयों का प्रतिनिधित्व होना चाहिए। यानी अभी इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि पूर्ण रूप से ये भारतीयों की होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। अपन को ध्यान रखना है कि इसमें अपने लिए दो बातें इंपॉर्टेंट थी। पूछ लेता है कि अगस्त प्रस्ताव में या अंग्रेजों ने सर्वप्रथम संविधान सभा की गठन की मांग स्वीकार की, आप कहेंगे 1940 के अगस्त प्रस्ताव के अंदर। इसके बाद देखो एक महत्वपूर्ण मिशन भारत में आता है और वो महत्वपूर्ण मिशन कौन सा था, तो आपने पढ़ा होगा क्रिप्स मिशन। 1942 में, 1942 ईस्वी के अंदर एक क्रिप्स मिशन भारत भेजा जाता है और ये क्रिप्स मिशन जो था, अगर बात करें इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही थी, तो दोस्तों आप कहेंगे सर स्टेफर्ड क्रिप्स के द्वारा। सर स्टेफर्ड क्रिप्स जो थे वो इसके उद्देश्य थे, कहीं ना कहीं अध्यक्ष थे। क्रिप्स मिशन जो था मेरे प्यारे दोस्तों, इसका उद्देश्य कहीं ना कहीं क्या था, तो आप कहेंगे सर उद्देश्य जो था वो भारत के अंदर संविधान सभा का गठन करना। लेकिन क्रिप्स मिशन का भारत में विरोध किया गया था, मुस्लिम लीग ने भी विरोध किया था, कांग्रेस के द्वारा भी विरोध किया गया था। इसलिए जो क्रिप्स मिशन अपने उद्देश्य के लिए आया था वो क्रिप्स मिशन अपना उद्देश्य पूरा करने में असफल रहता है और ये वापस लौट जाता है। इसलिए ध्यान रखना है कि इस भारत में संविधान के सभा के गठन के लिए सबसे पहले जो बात करी गई थी अंग्रेजों के द्वारा वो अगस्त प्रस्ताव में थी, लेकिन गठन के लिए जो मिशन भेजा गया था वो 1942 का क्रिप्स मिशन था। नेक्स्ट बात करेंगे यहीं पे हम, तो नेक्स्ट आपको ध्यान रखना है कि एक बेवेल योजना भी थी और ये बेवेल योजना जो थी वो 1945 की है। इस समय पर वायसराय लॉर्ड बेवेल थे। इस लॉर्ड बेवेल के द्वारा इस बेवेल योजना के अंतर्गत भी संविधान सभा के संविधान सभा के गठन की बात की गई थी। यानी अभी तक जो हमने पढ़ा है उन सबका संबंध कहीं ना कहीं संविधान सभा के गठन से ही है। मैंने शुरुआत में देखो एक बार क्या बताया था कि संविधान सभा या बात कर रहे हैं हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के बारे में कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली या संविधान सभा जो थी, इसके गठन के लिए सर्वप्रथम हमने देखा कि इंडियंस के द्वारा क्या कदम उठाया गया और सबसे फिर उसके बाद में हमने देखा कि ब्रिटिश के द्वारा कब इसे मांग को एक्सेप्टेड किया गया। हमने बात करी कि सबसे पहले जो स्वराज विधेयक था, इसके अंदर अठारह सौ पंचानवे में बाल गंगाधर तिलक, जो कि गरम दल के नेता थे, बहुत सारी चीजें पढ़ी होंगी आपने। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा हम पढ़ते हैं कि गणेश महोत्सव की शुरुआत की गई थी, इन्हीं के द्वारा शिवाजी महोत्सव चलाया गया था, इन्हीं के द्वारा होम रूल आंदोलन चलाया गया। और हम बात करें तो इन्होंने ही सबसे पहले ये नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, जिसे मैं लेकर के ही रहूंगा। इसके बाद हम लोग बात करें 1 अगस्त 1920 को इनकी क्या हो जाती है मृत्यु, और इस दिन भारत में या क्रांतिकारियों के द्वारा स्वराज फंड का निर्माण किया जाता है। और यही वह डेट थी 1 अगस्त 1920, जिस दिन भारत में स्वराज असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई। इसलिए कभी-कभी सवाल आ जाता है कि जिस दिन असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई थी उस दिन किस बड़े स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु हुई थी, तो आप कहेंगे बाल गंगाधर तिलक की। ये कुछ बातें मैंने बाल गंगाधर तिलक से संबंधित बताई थी। इन्होंने भी इसमें संविधान सभा के गठन की अनौपचारिक रूप से मांग की। इसके बाद देखें 1922 ईस्वी में महात्मा गांधी जी के द्वारा भी संविधान सभा के निर्माण के लिए या संविधान सभा के निर्माण की अपने भाषण में मांग की। फिर नेहरू रिपोर्ट के अंदर भी हमने देखने को मिलता है, जिसमें मौलिक अधिकार संबंधी प्रस्ताव भी थे। 1934 ईस्वी में एम एन रॉय, या जैसे हम लोग फुल फॉर्म जो देखें इनके नाम की, तो मानवेंद्र नाथ रॉय जो थे, इनके द्वारा औपचारिक रूप से या व्यक्तिगत रूप से संविधान सभा की मांग की गई थी। यहां सवाल काफी बार पूछा भी गया है, इसलिए अपने लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सबसे पहले औपचारिक रूप से संविधान सभा की मांग कब की गई, 1934 में, किसके द्वारा की गई, एम एन रॉय। फिर यहां सवाल हमने देखा कि कांग्रेस ने संविधान सभा की मांग कब की गई, सबसे पहले 1935 के अंदर, और वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग करने वाला व्यक्ति कौन था, तो उसका नाम था पंडित जवाहरलाल नेहरू। इन्होंने 1938 में कहा कि संविधान सभा का जो गठन है वो वयस्क मताधिकार के आधार पर होना चाहिए दोस्तों। तो वयस्क मताधिकार के आधार पर बात करें तो जवाहरलाल नेहरू। और फिर फाइनली हमने देखा 8 अगस्त 1940 को लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा अगस्त प्रस्ताव लाया गया था।
और इस अगस्त प्रस्ताव में सबसे पहले अंग्रेजों ने यह स्वीकार किया कि भारत के लिए संविधान निर्माण के लिए एक संविधान सभा का गठन किया जाएगा और उस वह संविधान सभा में भारतीयों का प्रतिनिधित्व भी होगा। इसके बाद ये कुछ और भी अभियान थे। क्रिप्स मिशन 1942 में भेजा गया था। 1942 में जो क्रिप्स मिशन भेजा गया था उसकी अध्यक्षता सर स्टेफर्ड क्रिप्स कर रहे थे। संविधान सभा का गठन करना इसका उद्देश्य था। लेकिन मैंने क्या बताया कि जो क्रिप्स मिशन था, इस क्रिप्स मिशन का भारत में विरोध किया गया और इसका विरोध होने के कारण यह भारत में असफल रहा या सफल नहीं हो पाया। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहीं पे कि इसके बाद वायसराय लॉर्ड वेवेल के द्वारा एक वेवेल प्लान लाया गया था, योजना, जिसमें भी संविधान सभा के गठन की बात की गई थी। नेक्स्ट दोस्तों बात करें इसके बाद, तो इसके बाद जो नेक्स्ट आता है फाइनली एक ऐसा मिशन भारत में भेजा गया था जिस मिशन के द्वारा भारत में संविधान सभा का निर्माण भी किया गया था और उसने फिर संविधान सभा के द्वारा संविधान का भी निर्माण किया गया। उस मिशन का नाम क्या था दोस्तों? उस मिशन की बात करने वाले हैं जिस मिशन का नाम था cabinet mission. Finally cabinet mission Bharat में आता है। इंपोर्टेंट भी था। क्यों इंपोर्टेंट था? क्योंकि उस समय ब्रिटेन की सरकार चेंज हो गई थी, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया था और देशों के दबाव में आकर के अंततः ब्रिटेन को, भारत को आजाद करना था। इसी बीच जो ब्रिटिश संसद थी, इस ब्रिटिश संसद के कैबिनेट मंत्रियों को शामिल करके कैबिनेट मंत्रियों के द्वारा एक मिशन भेजा गया था जिसका नाम दिया गया था कैबिनेट मिशन। दोस्तों याद रखेंगे, ये कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को भारत आया था और इस कैबिनेट मिशन का अगर दोस्तों बात करें कि मुख्य उद्देश्य क्या था, तो इस कैबिनेट मिशन का मुख्य उद्देश्य था भारत के संविधान के लिए या संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन करना। आपसे पूछ लेता है कि भारत में संविधान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया था, तो दोस्तों बताएंगे कैबिनेट मिशन के द्वारा भारत में संविधान सभा का गठन किया। संविधान सभा की बात करें तो इसमें अगर सदस्यों की बात की ली, कर ली जाए तो इसके अंदर तीन सदस्य थे, यानी कि ये एक तीन सदस्यीय मिशन था जिसमें दोस्तों तीन सदस्य कौन-कौन से थे, तो मेरे प्यारे दोस्तों बात कर लेते हैं तीन सदस्यों की। नंबर एक इसके अंदर जो सदस्य थे वो थे पेंथिक लॉरेंस। क्या नाम था दोस्तों? तो आप कहेंगे नंबर एक पेंथिक लॉरेंस थे। नंबर दो की बात करें तो नंबर दो थे एवी अलेक्जेंडर।
और नंबर तीन की बात करें तो नंबर तीन थे सर स्टेफर्ड क्रिप्स। इसलिए पूछ लिया जाता है कि क्रिप्स मिशन जो आया था वो भी सर स्टेफर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में थे, और यही स्टेफर्ड क्रिप्स फिर कैबिनेट मिशन के अंतर्गत भी इन्हें एक सदस्य बना करके भेजा गया था। सवाल यहां से एक अच्छा बनता है कि इस कैबिनेट मिशन जो था इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही थी? तो मेरे प्यारे छात्रों, अध्यक्षता जब भी पूछेगा तो अध्यक्षता करने वाला जो व्यक्ति था उसका नाम था पेंथिक लॉरेंस। तो ध्यान रखेंगे कि इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही है, पेंथिक लॉरेंस के द्वारा। दो अन्य सदस्य कौन से थे? एवी अलेक्जेंडर की बात करें, एवी अलेक्जेंडर और नंबर दो थे स्टेफर्ड क्रिप्स। तो अगर पूछ लेता है कि कैबिनेट मिशन के अंदर जो तीन सदस्य थे वो तीनों ब्रिटिश संसद के कैबिनेट मंत्री थे। कब आया था? 24 मार्च 1946 को। मुख्य उद्देश्य क्या था? संविधान सभा का भारत के लिए गठन करना। इसके बाद और सदस्य कितने थे इसमें? तीन। अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो दोस्तों कहेंगे पेंथिक लॉरेंस के द्वारा। दो अन्य सदस्य कौन कौन से थे? तो आप कहेंगे एवी अलेक्जेंडर और देन उसके बाद सर स्टेफर्ड क्रिप्स। ये दो इसके अन्य सदस्य भी हुआ करते थे। दोस्तों हम बात करें कि इस कैबिनेट मिशन के द्वारा जो हम बात कर रहे हैं कैबिनेट मिशन की, इस कैबिनेट मिशन के द्वारा किस प्रकार से संविधान सभा का गठन किया गया था या इसमें संविधान सभा के गठन के क्या-क्या प्रावधान थे, तो हम बात कर लेते हैं कि इस कैबिनेट मिशन के द्वारा सर्वप्रथम बात करें हम लोग कि संविधान सभा जो थी, इस संविधान सभा के गठन के क्या प्रावधान थे। तो गठन के प्रावधान की बात कर लेते हैं कि इसमें उसकी कौन-कौन सी मुख्य विशेषताएं थीं जिनके आधार पर संविधान सभा का गठन होने वाला था। सर्वप्रथम बात कर लें करें इसके अंदर हम, तो मेरे प्यारे दोस्तों पहला पॉइंट निकल के आता है अपना कि जो संविधान सभा थी, इस संविधान सभा के लिए कुल जो सदस्य निर्धारित किए गए थे वो कुल सदस्य कितने थे? तो आप कहेंगे कि इसमें बताया गया था कैबिनेट मिशन ने कि कुल तीन सौ नवासी सदस्य होंगे, पहली बात। दूसरी बात हम लोग करें कि जो टोटल तीन सौ नवासी सदस्य थे, इन सदस्यों का निर्धारण कैसे किया गया था? तो इसमें कहा गया था कि प्रति, अगर हम लोग देखें कि इसमें कहा गया था कि प्रति 10 लाख की जनसंख्या पर, यानी कि 10 लाख जनसंख्या पर एक सदस्य होगा। दूसरी इसकी विशेषता देखो, पहली क्या है, कुल अगर मेंबर देख लिए जाएं सदस्य कितने थे तो आप कहेंगे तीन सौ नवासी। दस लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य, तो हम कह सकते हैं कि जब कैबिनेट मिशन का कैबिनेट मिशन आया था उस समय भारत के अंदर जनसंख्या देखें तो दस लाख पर एक, तो तीन सौ नवासी गुणा दस लाख। यहां से भी कभी-कभी सवाल देखने को मिला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कि जो संविधान सभा के सदस्य थे, इन संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन कैसे होगा, यानी कि निर्वाचन की पद्धति के बारे में भी हम उल्लेख करेंगे। दोस्तों संविधान सभा के जो सदस्य थे, मेंबर थे, अगर इनके निर्वाचन के बारे में देखें तो दो तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। वो दो तीन पॉइंट कौन कौन से होंगे देखो, अगर मैं बात करूं कि इसके जो दो तीन पॉइंट हैं वो अपने लिए एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं, सिर्फ हम उनकी बात करने वाले हैं। नंबर एक कि जो इन सदस्यों का चुनाव हुआ था वह प्रत्यक्ष न होकर के अप्रत्यक्ष था। यह भी सवाल आता है कि इनका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से, अब स्टेटमेंट बना देगा वर्तमान समय में देखें सवाल आते हैं स्टेटमेंट स्टेटमेंट वाले, उसमें लिख देगा कि इनका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से, जबकि चुनाव कैसा था, अप्रत्यक्ष रूप से। और एक विधि हम लोग देखें, इनका जो चुनाव हुआ था वो एकल मत संक्रमणीय पद्धति के आधार पर था। एकल मत संक्रमणीय पद्धति के आधार पर आज भी इसका प्रयोग होता है। जब हम लोग राज्यसभा के सदस्यों की बात करते हैं, जब हम लोग राष्ट्रपति के चुनाव की बात करते हैं, उनमें आज भी एकल मत संक्रमणीय पद्धति का प्रयोग होता है, यानी अस्थानांतरित रूप से एकल मत संक्रमणीय पद्धति का प्रयोग किया गया था। और अगर हम बात करें इसके चुनाव में भाग लेने वाले उम्मीदवार कौन थे, क्या प्रत्येक 18 वर्ष या 21 वर्ष का जो भारतीय नागरिक या व्यक्ति था उसे इसमें वोट देने का अधिकार था? तो आप कहेंगे नहीं। तो कौन थे इसमें? तो आप कहेंगे इसमें भाग लेने वाले थे प्रांतों की विधानसभा के सदस्य। जो प्रांत थे उनकी विधानसभाओं के जो सदस्य थे उन्होंने इसमें भाग लिया था। ये तीन पॉइंट याद रखेंगे कि इनके निर्वाचन का क्या तरीका था, किस प्रकार से ये व्यक्ति चुन करके आए थे। दोस्तों यहीं पर मैं एक चीज और आपको बताऊं कि इनके अलावा कुछ सदस्य ऐसे भी थे जो कि हमारे देसी रियासतों से भी आए थे, और जो सदस्य देसी रियासतों से आए थे ध्यान रखना है कि वो सभी मनोनीत हुआ करते थे और इनका मनोनीत करने का अधिकार जो था वो रियासत जो हुआ करती थी उस रियासत के शासक को था, चाहे वो राजा हो चाहे निजाम हो, उसके शासक जो थे वो इनको मनोनीत करके भेजा करते थे। ध्यान रखेंगे ये संविधान सभा के गठन के कुछ बेसिक कंडीशंस थी, शर्तें थी, जो किस प्रकार से गठन होगा। तो ध्यान रखेंगे सवाल आता है कि संविधान सभा के गठन के समय कुल सदस्य कितने थे, तो आप कहेंगे तीन सौ नवासी। फिर कितनी जनसंख्या पर एक सदस्य था, तो आप कहेंगे दस लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य था। फिर हमने कहा संविधान सभा के सदस्य जो थे उनका निर्वाचन कैसे हुआ था, आप कहेंगे अप्रत्यक्ष रूप से, इनडायरेक्टली। फिर मैंने कहा कौन सी पद्धति से हुआ, आप कहेंगे एकल मत संक्रमणीय पद्धति। नेक्स्ट देखेंगे किसने भाग लिया, तो जो प्रांत थे उनकी विधानसभाओं के सदस्य जो थे उन्होंने इसमें वोटिंग की थी। फिर जो भी देसी रियासतें हुआ करती थी, जैसे कि हमने पढ़ा है कि जब भारत देश आजाद हुआ था उससे पहले भारत के अंदर पांच सौ पैंसठ रियासत थी। कितनी थी? तो आप कहेंगे पांच सौ पैंसठ। लेकिन हमने क्या पढ़ा है कि सिंपली वे में देखें, साधारण तरीके से अगर हम वो बात करें तो सिंपल सी बात थी कि तेरह रियासत जो थी वो चली गई थी पाकिस्तान में, लेकिन दोस्तों बाकी की पांच सौ बावन रियासत जो थी वो भारत में शामिल हो गई। लेकिन हमने पढ़ा है कि जो पांच सौ बावन रियासतें थीं इनका भी कुछ फॉर्मूला था और वो आपने पढ़ा भी होगा, काफी बार आता भी एग्जाम के अंदर। कि इन पांच सौ बावन में से देखें तो दोस्तों पांच सौ उनचास जो हैं वो सिंपली वे में साधारण तरीके से आसानी से भारत में शामिल हो गई थी, लेकिन तीन रियासतें ऐसी थीं जिनके लिए कुछ अलग से प्रावधान करना पड़ा। आप बताएंगे वो कौन-कौन सी थी, कमेंट करके सभी लोग। तो नंबर एक जम्मू कश्मीर, नंबर दो थी आपकी जूनागढ़ और नंबर तीन थी आपकी हैदराबाद। ये तीन रियासतें ऐसी थीं जिन्होंने भारत में शामिल होने से मना कर दिया। जम्मू कश्मीर के राजा चाहते थे कि हम जम्मू कश्मीर को एक अलग राष्ट्र के रूप में स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड की तरह अपना विकास करेंगे, न हम पाकिस्तान में जाएंगे और ना ही हम कहां जाएंगे, भारत में। तो माउंटबेटन जो घोषणा थी उसमें कहा गया था कि रियासतें चाहें तो पाकिस्तान जा सकती हैं और चाहें तो कहां जा सकती हैं, भारत में। और अगर कोई रियासत चाहती है कि मैं अकेली रहूं तो वो अपना भी विकास कर सकती है। इस बेस पे भारत ने इससे कुछ नहीं कहा। लेकिन जूनागढ़ और हैदराबाद का कॉन्सेप्ट चेंज था। जूनागढ़ वो रियासत थी जहां का राजा शासक मुस्लिम था, जबकि जनता वहां पर रहने वाली अधिकांश क्या थी, तो वहां जनता जो थी वो हिंदू थी। इसलिए पूछ लेता है कि जूनागढ़ में क्या करवाया गया, तो दोस्तों आंसर लगाएंगे जनमत संग्रह।
तो इसमें जनमत संग्रह कराया गया और जनमत संग्रह में देखा गया कि अधिकांश जनसंख्या भारत में रहने के लिए सहमत है, इसलिए जूनागढ़ में जनमत संग्रह के आधार पर भारत में इसका विलय कर दिया जाता है। और आपने पढ़ा होगा, अभी हम आगे पढ़ेंगे, इन रियासतों के विलय का जो काम था, जो कार्य था, वो किसे दिया गया था, तो वो दिया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल को। इसलिए ये सब काम करने वाला जो था वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ही थे। अच्छा, इसके बाद हैदराबाद की बात करें, हैदराबाद के निजाम जो थे वो चाहते थे कि हम पाकिस्तान जाएं, लेकिन आपने भारत का मानचित्र अगर गौर से देखा होगा तो कहां हैदराबाद और कहां पाकिस्तान। इसलिए सरदार वल्लभ भाई, क्योंकि अब बात चल रही है 1948 की, अंग्रेज जा चुके हैं, भारत आजाद हो चुका है, अंग्रेजों के सामने तो हम कोई ऐसा कठोर नीति नहीं अपना सकते इनके लिए, लेकिन जब अंग्रेज जा चुके हैं तो अब तो कर सकते हैं। इसलिए यहां ध्यान रखना है कि यहां चलाया गया था पटेल जी के द्वारा एक ऑपरेशन, और उसका नाम काफी बार पूछा गया है कि ऑपरेशन पोलो का संबंध किस रियासत से है, तो ऑपरेशन पोलो कह दे या पुलिस कार्रवाई कह दे, दोनों का आंसर जो है हैदराबाद। और जम्मू कश्मीर की कहानी तुम्हें पता ही है, जम्मू कश्मीर जो थी, जम्मू कश्मीर जब छोड़ दी जाती है स्वतंत्र, तो जो लोग पाकिस्तान के लिए गए थे, जिन्हें हम लोग कबीलियाई लोग कहते हैं, उन कबीलियाई लोगों ने जम्मू कश्मीर पर क्या कर दिया, अटैक कर दिया। जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह उस अटैक को रोकने में असफल हो जाते हैं और अंततः वह भारत के पक्ष में जाकर के और विलय पत्र पर क्या कर देते हैं, हस्ताक्षर। और जब विलय पत्र पर हस्ताक्षर हुए, जब तक भारतीय सेना, उस समय हमारी भारतीय सेना के प्रमुख थे बीपी मेनन, जब तक भारतीय सेना जम्मू कश्मीर में पहुंचती है तब तक जो कबीलियाई लोग या पाकिस्तानी लोग भारत के जिस क्षेत्र में प्रवेश कर गए थे, आज उसी क्षेत्र को दोस्तों हम देखते हैं कि आज उसी क्षेत्र को पीओके के नाम से जानते हैं। पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर उसे ही कहा जाता है जब अपना देश आजाद हुआ, श्री जम्मू कश्मीर के राजा ने इसे भारत में विलय करने से मना कर दिया, तो जिस क्षेत्र में कबीले लोग आकर के रहने लग गए उस क्षेत्र को ही हम आज भी पीओके कहते हैं, क्योंकि अपने भारतीय प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू एक समाजवादी व्यक्ति थे, इसलिए उन्होंने इनको भारत से खदेड़ने के बजाय कहा कि हम कानूनी तरीके से इन्हें भारत से बाहर निकालेंगे, और वो इस मुद्दे को संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ में लेके चले जाते हैं, और यूएन ने उस समय अमेरिका की संस्था थी और आज तक उसका कोई कंक्लूजन नहीं निकल के आता है। उसी क्षेत्र का नाम पड़ गया पीओके, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, पाक अधिकृत कश्मीर। दोस्तों ये संविधान सभा के गठन के लिए क्या किया गया, कुछ आ, कह सकते हैं प्रावधान किए गए कि कैसे उसका गठन होगा। चलो अब गठन करते हैं हम लोग, देखते हैं आगे। इसके बाद देखो संविधान सभा जो थी इसके अंदर जो टोटल सदस्य थे वो सदस्यों की संख्या रखी गई तीन सौ नवासी, अभी आपके सामने थी। तीन सौ नवासी थे कैसे, तो उस समय भारत को तीन भागों में बांटा जाता था।
उस समय भारत जो था वो तीन भाग थे। आज भी आपने देखा है, आज भी भारत में क्या है, भारत में राज्य हैं और भारत में केंद्र शासित प्रदेश है और भारत संघ है, जिसे केंद्र कहते हैं। उसी प्रकार से उस समय क्या थे, उस समय थे एक तो ब्रिटिश भारतीय प्रांत, आपने पढ़ा होगा, इनकी संख्या थी ग्यारह। उस समय क्या थे, उस समय थी आपकी देसी रियासतें, जो भी हम डिस्कस करके आ रहे हैं। और उस समय क्या था, तो उस समय थी भारत में चीफ कमिश्नरी। इस प्रकार से ब्रिटिश काल में भारत उस समय तीन कैटेगरियों में बटा हुआ था। इनमें से कहा गया कि दो सौ बानवे जो सदस्य हैं, ये सदस्य कहां से आएंगे आपके, ब्रिटिश भारतीय प्रांतों से। देसी रियासतें जो थी इनको दिए गए तिरानवे सदस्य, समझना यहां पे। और उस समय चीफ कमिश्नरी जो थी वो थी आपकी चार, इसलिए एक एक चीफ कमिश्नरी से एक एक सदस्य आएगा। और यह सवाल आता है कि निम्न में से कौन सी चीफ कमिश्नरी थी और कौन सी नहीं थी। राजस्थान की तैयारी करेंगे तो आपसे पूछ लेगा कि राजस्थान में कौन सी थी, भारत में कौन सी नहीं है वर्तमान में या है। इस प्रकार से सवाल बनते हैं। देखें कौन सा था, नंबर एक देखें यहां पे, तो नंबर एक राजस्थान से स्टार्ट करें तो नंबर एक थी अजमेर मेरवाड़ा, ये चीफ कमिश्नरी थी उस समय। इसीलिए आप देखते हैं अंग्रेजों का प्रभुत्व जो है वो अजमेर की तरफ क्यों ज्यादा था, आपने कभी सोचा है? क्योंकि अंग्रेजों ने उसी अजमेर में दो दो छावनियां थी उनकी, नसीराबाद और ब्यावर। लॉर्ड मेयो के द्वारा मेयो कॉलेज राजा महाराजाओं के राजकुमारों के पढ़ने के लिए, ऐसी बहुत सारी चीजें मिलेंगी, क्योंकि अजमेर मेरवाड़ा उस समय चीफ कमिश्नरी हुआ करती थी। एक चीफ कमिश्नरी कौन सी थी, वो थी आपकी दिल्ली। दिल्ली के बाद एक था आपका कुर्ग, जो कुर्ग आज देखें तो कर्नाटक का एरिया। और नंबर चार पर जो थी वो थी आपकी बलूचिस्तान। वर्तमान में जो बलूचिस्तान है वो पाकिस्तान के अंदर है, इसलिए ये तीन कमिश्नरियां जो हैं वो आज भारत में हैं, अजमेर मेरवाड़ा, दिल्ली, कुर्ग कर्नाटक, जबकि बलूचिस्तान जो है वो पाकिस्तान के अंदर है। तो ये चार चीफ कमिश्नरियों से भी एक एक सदस्य था। इस प्रकार से अगर काउंटिंग कर ली जाए तो सदस्यों की संख्या जो थी वो तीन सौ नवासी थी। दोस्तों यही मैं आपको एक छोटी सी बात और आपको बताता हुआ चलूंगा कि ये तो सदस्यों का बंटवारा था कि कहां से कितने सदस्य निर्वाचित या मनोनीत होकर के आएंगे। तो मैंने आपको बताया था कि जो देसी रियासतें थीं इन देशी रियासतों के सदस्य जो थे, अगर इनकी बात करें तो ये सदस्य आपके कैसे होंगे? मनोनीत होंगे। कैसे हो जाएंगे? मनोनीत। इसका मतलब है इन दो सौ बानवे सदस्यों के लिए भी क्या कराना पड़ेगा? निर्वाचन। और इन चार के लिए भी क्या कराना पड़ेगा? निर्वाचन। तो फिर सवाल आ जाएगा आपका कि संविधान सभा के कितने सदस्यों के लिए चुनाव करवाए गए थे, तो आप कहेंगे दो सौ बानवे और चार यानी दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए। तिरानवे सदस्य ऐसे थे जिनके लिए निर्वाचन नहीं हुआ था, क्योंकि वो कैसे थे? मनोनीत थे। मैं यहां एक चीज और कर लेता हूं कि जो संविधान सभा थी, इस संविधान सभा के जो सदस्य थे, इन सदस्यों का कम्युनिटी के आधार पर या समुदाय के आधार पर भी विभाजन किया गया था। और उस समय जो कम्युनिटी के आधार पर विभाजन था दोस्तों, वो आपको ध्यान रखना है कि कम्युनिटी के आधार पर जो विभाजन था वो विभाजन था सिर्फ तीन कम्युनिटी में। इन उस समय तीन कम्युनिटियां ऐसी थी भारत में, समुदाय थे जिनका प्रभुत्व था। वो कौन कौन सी? एक तो आपका हिंदू, एक आपके मुस्लिम और एक आपके थे सिख। इसलिए पूछ लेता है कि संविधान सभा के सदस्यों का कितनी समुदाय या कितनी कम्युनिटी में विभाजन किया गया था, तो आप कहेंगे तीन समुदाय में। कौन कौन से थे? तो एक तो हिंदू, मुस्लिम और सिख, यानी ये तीन वर्गों में इनका बंटवारा किया। ये सीटों का बंटवारा था। अब संविधान सभा की सीटों का बंटवारा होने के बाद इस कैबिनेट मिशन में कहा गया था कि जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है, जो संविधान सभा है, इस संविधान सभा के जो सदस्य हैं, इन सदस्यों का जो चुनाव है, ये चुनाव करवाया जाएगा। वो बात बताई गई थी जुलाई अगस्त 1946 में। भाई 23 मार्च 1946 को जब कैबिनेट मिशन भारत आ रहा है तो उसके कुछ समय बाद इन्होंने डेट फिक्स करी कि हम जुलाई अगस्त के महीने में 1946 में चुनाव कराएंगे। मैंने अभी पिछली स्लाइड में डिस्कस किया था कि जो चुनाव होगा वो इन दो सौ बानवे के लिए होगा और बाकी कितने के लिए होगा, तो आप कहेंगे चार। इसका मतलब है कि जैसे ही मैंने लिखा कि चुनाव होगा तो आप कहेंगे कितने सदस्यों के लिए, तो आंसर आएगा दो सौ बानवे प्लस चार इक्वल टू दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए।
ये सदस्य ऐसे थे जो हम कह सकते हैं निर्वाचित। तो फिर सवाल बनता है कि संविधान सभा में कितने सदस्य निर्वाचित थे, तो आप कहेंगे दो सौ छियानवे। कितने मनोनीत थे, आप कहेंगे तिरानवे। इसका मतलब है कि जो दो सौ बानवे प्लस चार थे, इन दो सौ बानवे प्लस चार के लिए फिर वही बात आगे हम लोग पढ़ें कि किसे कितने मिले। तो उस समय चुनाव लड़ने वाली दो मुख्य पार्टियां हुआ करती थी, जिसमें से एक का नाम था कांग्रेस और इस एक पार्टी का नाम था मुस्लिम लीग। एक कांग्रेस थी और एक मुस्लिम लीग, और इसके अलावा अन्य भी पार्टियां हुआ करती थी। तो अदर जो होते हैं उनकी बात करें, जैसे हिंदू सभा थी ना, उस प्रकार से अन्य सभा जो अन्य पार्टियां थी उनको कितनी मिली। आज भी हम देखते हैं कि जनरली देखें तो हमारे यहाँ चुनाव जो है बीजेपी, कांग्रेस, उसके अलावा फिर अन्य पार्टियां हो जाती हैं, कुछ निर्दलीय भी होते हैं, इस प्रकार से वो सारे अन्य के अंदर डाल दिए जाते हैं। अगर यहां हम लोग कांग्रेस की बात करें कि जो दो सौ छियानवे सीटें थीं, इनमें से इस कांग्रेस को कितनी सीटें मिली, तो कांग्रेस को मिली थी दो सौ आठ। दो सौ आठ सीट जो थी वो कांग्रेस को मिली। इसका मतलब है कहीं ना कहीं बहुमत किसके पक्ष में गया, कांग्रेस के पक्ष में। फिर बचा कौन, मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग को सीट मिली थी सिर्फ और सिर्फ तिहत्तर। इसलिए ही आगे चल के पढ़ेंगे कि मुस्लिम लीग जो है वो संविधान सभा की पहली बैठक का बहिष्कार कर देती है, वो पहली बैठक में भाग ही नहीं लेती है, क्योंकि उन्हें उम्मीद से ज्यादा सीटें नहीं मिल पाई थी। उनको लगा कि ये तो कहीं ना कहीं हमारे साथ, मतलब मोहम्मद अल जो उस समय जिन्ना थे वो पाकिस्तान की मांग कर रहे थे अलग से। इसके अलावा अदर सीटों की बात करें दोस्तों तो वो थी आपकी पंद्रह। पंद्रह सीट ऐसी थी जो अन्य पार्टियों के अंदर, निर्दलीय वगैरह के अंदर चली गई थी। तो दो सौ छियानवे जो सीटों का चुनाव हुआ था उसमें कहीं ना कहीं कांग्रेस का पलड़ा भारी था, यानी कांग्रेस को दो सौ आठ सीट मिली, मुस्लिम लीग को तिहत्तर और इधर अन्य को मिली पंद्रह सीटें। ये संविधान सभा जो थी उसका हमने गठन किया। आज देखो हमने बात करी कि इसका गठन की प्रक्रिया स्टार्ट कैसे हुई, तो सबसे पहले हमने देखा कि कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली जो थी उसकी मांग एक तो भारतीयों के द्वारा की गई थी और एक की गई थी अंग्रेजों के द्वारा, यानी ब्रिटिश लोगों ने कब इसे माना और भारतीय लोगों ने इसकी मांग कब से की। उसमें हमने सेकंड देखा कि सबसे पहले स्वराज विधेयक था अठारह सौ पंचानवे के अंदर, जिसे लाया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। इसमें संविधान सभा के सर्वप्रथम अनौपचारिक रूप से मांग की गई थी। फिर मैंने कुछ बातें आपको ये विशेष रूप से बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में बताई। उसके बाद हमने देखा 1922 के अंदर गांधी जी ने भी अपने भाषण के दौरान संविधान सभा की मांग की थी, यानी उन्होंने भी कहा कि संविधान होना चाहिए। फिर नेहरू रिपोर्ट आप देखेंगे 1928 में, इसमें भी हमको उल्लेख मिलेगा। फिर सबसे बड़ी बात जो थी इंपोर्टेंट है, 1934, 1934 के अंदर एक व्यक्ति थे एम एन राय, जिन्हें हम कहते थे मानवेंद्र नाथ रॉय। मानवेंद्र नाथ रॉय के द्वारा या तो औपचारिक रूप से पूछ ले आपसे या व्यक्तिगत रूप से पूछ ले, सबसे पहले संविधान सभा की क्या की गई, इन्होंने मांग की। फिर आता है कि भाई कांग्रेस ने कब मांग उठाई है, तो कांग्रेस के द्वारा सबसे पहले 1935 के अंदर संविधान सभा की मांग उठाई गई। फिर आता है कि अगली बात 1938 के अंदर हम लोग देखें, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि जो संविधान सभा का गठन होगा उसमें वयस्क क्या होना चाहिए, मताधिकार। यानी कि इन्होंने वयस्क मताधिकार की मांग की थी कि वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा का गठन होना चाहिए। अब बात आती है अंग्रेजों की, तो सबसे पहले 8 अगस्त 1940 वायसराय कौन थे, लॉर्ड लिनलिथगो। मैं लिख देता हूं, ये उस समय अपने भारत के कौन थे, तो आप कहेंगे वायसराय। तो इस लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा एक प्रस्ताव लाया गया था जिसे कहते हैं अगस्त प्रस्ताव। सवाल आता है अगस्त प्रस्ताव कब आया, 8 अगस्त 1940 को। किसके द्वारा लाया गया, लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। इसमें क्या था कि सर्वप्रथम अंग्रेजों के द्वारा संविधान सभा के गठन की को एक्सेप्ट कर लिया, यानी इन्होंने कहा कि संविधान सभा का गठन होना चाहिए, लेकिन इसमें भारतीय क्या होना चाहिए, प्रतिनिधित्व। इसमें कहा गया था कि संविधान भारतीयों के लिए है तो उसका प्रतिनिधित्व भी होना चाहिए। फिर बात आती है आगे, फिर भेजा गया था भारत में क्रिप्स मिशन 1942 में, लेकिन ये अपने लक्ष्य या उद्देश्य की पूर्ति में असफल रहता है क्योंकि इसका विरोध हुआ। इसका उद्देश्य भी संविधान सभा का गठन था। किसकी अध्यक्षता में आया था, आप कहेंगे सर स्टेफर्ड क्रिप्स। फिर आती है इसके बाद बेविल योजना, लॉर्ड बेविल के द्वारा 1945 में, इसमें भी संविधान सभा के गठन की बात की गई थी, लेकिन अभी संविधान सभा के गठन का कोई ठोस कदम नहीं उठा। ठोस कदम उठाने के लिए भेजा गया था कैबिनेट मिशन। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति, ब्रिटेन जो था अपना ब्रिटेन वो दबाव में आ जाता है अन्य देशों के में, और अंततः उसे भारत को आजाद करना पड़ता ही है। और ब्रिटिश संसद के उस समय तीन कैबिनेट मंत्रियों से मिलाकर के एक मिशन बनाया गया जिसका नाम रखा गया कैबिनेट मिशन। दोस्तों कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को भारत आया, जिसका मुख्य उद्देश्य था भारत में संविधान निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन करना, जिसमें तीन सदस्य थे। नंबर एक मैंने बात करी पेंथिक लॉरेंस अध्यक्ष बनाया गया, और एक एवी अलेक्जेंडर और एक स्टेफर्ड क्रिप्स।
नेक्स्ट हमने बात करी कि इसमें क्या प्रावधान थे। इन्होंने कहा संविधान सभा में कुल सदस्य कितने होंगे? तीन सौ नवासी। कितनी जनसंख्या पर? दस लाख पर एक होगा। संविधान सभा के सदस्यों का अप्रत्यक्ष निर्वाचन एकल मत संक्रमणीय पद्धति के आधार पर राज्य प्रांतों की विधानसभाओं के द्वारा। देशी रियासतों के जो सदस्य होंगे वो मनोनीत होंगे। कौन करेगा मनोनीत? तो वहां का शासक, चाहे वो राजा हो या निजाम। हमने बात करी उस समय पांच सौ पैंसठ रियासतें थी, लेकिन आजादी के बाद में पांच सौ बावन भारत में और तेरह पाकिस्तान चली जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमने देखा सदस्य जो थे उनका बंटवारा कैसे था, तो तीन सौ नवासी सदस्य थे। इसमें हमने देखा ब्रिटिश भारतीय प्रांतों से ग्यारह, देशी रियासतों से तिरानवे और चीफ कमिश्नरी से चार। फिर हमने देखा कि इनका समुदाय के आधार पर विभाजन था, हिंदू, मुस्लिम, सिख। और नेक्स्ट हमने बात करी यहां से कि इनका जो चुनाव हुआ था वो कब हुआ था, तो आपसे पूछेगा जुलाई, जुलाई अगस्त उन्नीस सौ छियालीस में। कितने सदस्यों के लिए किया गया? आप कहेंगे दो सौ छियानवे। कांग्रेस को सीट कितनी मिली? दो सौ आठ। फिर पूछेगा मुस्लिम लीग को कितनी मिली? तिहत्तर। अन्य सीटें कितनी मिली? तो आप कहेंगे पंद्रह। ये संविधान सभा की यहां चुनाव प्रक्रिया थी। फिर ध्यान रखना है कि जो संविधान सभा थी, अगर हम बात करें कि जो संविधान सभा है, इस संविधान सभा के दो कार्य थे, यही मैं डिस्कस करूं। दो कार्य क्या थे? नंबर एक कार्य था इसका भारत में संविधान का निर्माण करना, और नंबर दूसरा जो कार्य था वो था कि जो भारत है उस भारत के अंदर संसद के रूप में कार्य करना। इसलिए दो सवाल आते हैं कि जब संविधान सभा संविधान के निर्माण संबंधी कार्य करती थी, मेरे प्यारे दोस्तों, उस समय इसकी अध्यक्षता जो करते थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अभी आगे पढ़ेंगे हम लोग कब बने कैसे बनेंगे, लेकिन जनरली जो सवाल आता है वो मैं यहां बता देता हूं। और जब ये संसद के रूप में कार्य करेगी तो ध्यान रखना है उस समय इसके जो अध्यक्ष होंगे वो होंगे आपके जीवी मावलंकर। इसलिए दोनों में अंतर समझना है कि जब संविधान सभा संविधान का निर्माण करेगी तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसकी अध्यक्षता करेंगे, और जब संसद के रूप में करेगी तब गणेश वासुदेव मावलंकर, इनका नाम था पूरा गणेश वासुदेव मावलंकर, यही आगे चल के हमारे भारत की पहली लोकसभा के स्पीकर भी बनेंगे जीवी मावलंकर। और यही गणेश वासुदेव मावलंकर वो थे जिनके खिलाफ सबसे पहले अगर देखें तो लोकसभा में इन्हें पद से हटाने का प्रस्ताव भी लाया गया था। तो ये कुछ बातें जीवी मावलंकर की थी। तो जीवी मावलंकर तब इसकी अध्यक्षता करेंगे जब ये संसद के रूप में। इसीलिए एक सवाल मैं यहां और लिखा देता हूं, वो सवाल क्या पूछ लिया जाता है, फिर हम नेक्स्ट क्लास में यहां से आगे बात करेंगे कि इसके बाद देखो क्या सवाल पूछेगा आपसे। और वो सवाल आता है कि जो भारत के अंदर प्रथम संविधान संशोधन, मैं यहां क्वेश्चन लिखा रहा हूं कि प्रथम संविधान संशोधन आप बताएंगे कब किया गया था। तो प्रथम संविधान संशोधन 1951 किसके द्वारा, किसके द्वारा किया गया था, किया गया था, ये आपका क्वेश्चन है। आंसर बताएंगे। नंबर एक संसद के द्वारा, दूसरा, दूसरा देखें वायसराय के द्वारा, तीसरा संविधान सभा के द्वारा, और चौथा ऑप्शन है नन ऑफ these above. पहला संविधान संशोधन जो था बड़ा खास सवाल है और बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो 1951, इसका मतलब है कि 1951 में संसद का गठन ही नहीं हुआ था। इसका मतलब उस समय पर लोकसभा राज्यसभा, राज्यसभा तो थी नहीं, क्योंकि ये तो उन्नीस सौ बावन में आई थी। लोकसभा के लिए चुनाव, राज्यसभा के लिए चुनाव उन्नीस सौ बावन में करवाए गए थे, इसलिए संसद बनेगी उन्नीस सौ बावन में। और ये संशोधन कब का है? आप कहेंगे उन्नीस सौ इक्यावन का। तो मैंने अभी बताया था कि इस समय पर संसद का जो काम कर रहा था वो थी आपकी संविधान सभा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? संविधान सभा। ये सवाल काफी बार पूछा गया, गलत होता है हमसे। तो हम पढ़ते संविधान में कि संविधान में संशोधन करने की शक्ति किसे दी गई है, आप कहेंगे आर्टिकल तीन सौ अड़सठ संसद को। लेकिन पहला संविधान संशोधन किया गया था तो आंसर आएगा संविधान सभा के द्वारा। तो ये सवाल है, जब संविधान सभा संसद का काम कर रही है तब अध्यक्ष होंगे आपके जीवी मावलंकर। यहां से आगे हम कल बात करेंगे कि जो संविधान सभा है उसकी बैठकें, उसके अधिवेशन किस प्रकार से उनका आयोजन किया गया था और फिर संविधान सभा का निर्माण करने के लिए कितनी समितियां बनाई गई थी। तो कल के पार्ट में इसे कंप्लीट करेंगे। आज हमने देखा कि संविधान सभा की मांग कब से की गई थी, संविधान सभा का गठन कैसे किया गया था, चुनाव कैसे हुआ था और फिर इसके काम क्या-क्या थे, यहां तक की बात हमने की। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सभी छात्र से लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और आपको सभी को राधे राधे, नमस्कार।